बुडापेस्ट में स्टूडेंट्स कैसे रहते हैं ये दिखाने वाला हूँ मैं आपको आज के इस वीडियो में। मैं जा रहा हूँ एक इंडियन स्टूडेंट से मिलने जिनका नाम है दीपम ठाकुर। वो यहाँ पर बुडापेस्ट में डॉक्टरी या मेडिसिन की पढ़ाई कर रहे हैं, जिसे हम इंडिया में एमबीबीएस भी बोलते हैं। तो बताएंगे हमको स्टूडेंट एकोमोडेशन में रेंट क्या होता है, सिक्योरिटी कितनी होती है और फैसिलिटीज़ क्या-क्या मिलती हैं। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना आप।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम चंद्रशेखर है और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे स्टूडेंट एकोमोडेशन की कि Hungary की राजधानी बुडापेस्ट में स्टूडेंट्स कैसे रहते हैं, कितना रेंट वो पे करते हैं और उनकी एकोमोडेशन में क्या-क्या फैसिलिटीज़ होती हैं। आज हम मिल रहे हैं एक स्टूडेंट से जो सेमेलवाइस यूनिवर्सिटी में मेडिसिन की पढ़ाई कर रहे हैं, यानी डॉक्टर बनने की पढ़ाई कर रहे हैं। उनका नाम है दीपम। ऑलरेडी आप उन्हें हमारे चैनल पे देख चुके हैं, वो सिक्स्थ ईयर के स्टूडेंट हैं। तो चलिए दीपम के घर में हम जाते हैं और देखते हैं। प्लीज़ आइए आप। Yes please, how are you?
Hi, welcome to my house.
Hi, good to see you, good to see you. Deepam, हम शुरुआत करते हैं आपके लिविंग एरिया से, थोड़ा सा दिखाएंगे हमें प्लीज़?
जी आइए। सो ये मेरा लिविंग रूम है और मैं स्टडी भी इसी में करता हूँ।
हम्म, हम्म।
ये मेरा स्टडी टेबल है और मेरा बेड, और बेसिकली ये मेरा एक स्टूडियो कम अपार्टमेंट है। और
तो जैसे जब आपने अपार्टमेंट लिया तो आपने क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखी थी?
मैंने सारी कंफर्ट की चीज़ें ध्यान में रखी थी, जैसे कि जब मैं अपार्टमेंट लूँ, किचन उसके वेल इक्विप्ड हो, उसमें ओवन हो, माइक्रोवेव हो, वॉशिंग मशीन हो और इलेक्ट्रिसिटी और you know electricity और वाटर सप्लाई उसमें ट्वेंटी फोर आवर्स अवेलेबल हो।
और ये आपका स्टडी टेबल है?
जी, ये स्टडी टेबल है जहाँ मैं अपना लगभग आधा समय गुजारता हूँ, इसलिए मैंने इसको एक अच्छे से डिज़ाइन किया हुआ है कि कंफर्ट के साथ।
ओके।
ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है स्टूडेंट का।
और, अ, मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे बहुत अच्छा व्यू भी है, तो आप क्या खिड़की से बाहर देखते हैं?
जी जी। जब कभी-कभी बोर हो जाता हूँ तो खिड़की से बाहर देखता हूँ और अच्छा लगता है देख के।
दीपम, मैं देख रहा हूँ आपका जो काउच है ये भी बहुत ज़बरदस्त है, बहुत अच्छा है। तो चलिए यहाँ पे बैठ के कुछ बातचीत करते हैं।
ज़रूर।
तो दीपम, एक चीज़ बताइए, जैसे यहाँ पे, अ, आप कितना पे करते हैं?
फॉरेंट में मैं पे करता हूँ तो फॉरेंट में इसका है one hundred forty thousand forint, एक लाख चालीस हज़ार फॉरेंट है विदाउट बिल्स, और इंक्लूडिंग बिल्स लगभग एक पचपन एक साठ हो जाता है।
अ, अच्छा, अ, मैंने सुना है कि सर्दियों में बिल ज़्यादा आता है, वो थोड़ा सा बताएंगे?
सर्दियों में बिल जो है लगभग डबल हो जाता है, क्योंकि विंटर्स में जो सेंट्रल हीटिंग जो है रूम में, तो शायद वो हीटिंग कंज्यूम करती है रूम को गर्म रखने के लिए, तो उसका रिलेटिवली ज़्यादा बिल आता है, डबल हो जाता है लगभग।
तो एक चालीस से अभी तक आपने मिनिमम कितना पे किया है यूटिलिटीज़ को और मैक्सिमम कितना किया है, बताएंगे थोड़ा सा?
मैंने अभी तक मेरा मिनिमम रहा है 153, है ना, including everything one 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 lakh fifty three thousand मेरा मिनिमम रहा है। और मैंने विंटर्स में लगभग 180 तक पे किए हैं, वन वन एटी टू तक
वन एटी तक, यानी मैक्सिमम जो यूटिलिटीज़ का आया है वो चालीस हज़ार आया है।
मैक्सिमम है।
हाँ, और मिनिमम तेरह हज़ार आया है।
जी जी।
अच्छा, इंटरनेट का बताएंगे कुछ?
इंटरनेट का मैं देता हूँ, क्योंकि दो लोगों में शेयरिंग है यहाँ पे, तो आ, मेरा नेबर और हम शेयर करते हैं, तो ये तीन हज़ार तीन हज़ार फॉरेंट मेरा मंथली बिल आता है इंटरनेट का, वाईफाई का।
और स्पीड कैसी है इंटरनेट की?
Speed more than one hundred M B पर एम बी पी एस का स्पीड है। अच्छा स्पीड है, बहुत अच्छा स्पीड है।
और आप जैसे यहाँ पे जो लोकेशन है आपको पढ़ना बहुत पड़ता है, तो आप कंसंट्रेट कर पाते हैं यहाँ पे पढ़ाई पे?
जी, बेसिकली मैंने उसी के लिए जो है अपार्टमेंट लिया है ताकि मैं कंसंट्रेट कर पाऊँ स्टडीज़ पे, क्योंकि एक पीस माहौल रहता है तो मैं कंसंट्रेट कर पाता हूँ।
और आप अकेले रहते हैं, कोई और नहीं रहता आपके साथ?
जी नहीं, अकेले ही रहता हूँ मैं।
अच्छा, तो आप प्रेफर करते हैं अकेले रहना?
मैं हाँ, अगर आपको स्टडी और स्टडी और बाकी चीज़ें करनी है तो आपको अकेले रहना, मैं ज़्यादा पर्सनली मैं ज़्यादा प्रीफर करता हूँ, क्योंकि हम अपने टाइम और अपने स्केड्यूल के टाइम से उठ पाते हैं, सो पाते हैं, कोई डिस्टर्बेंस नहीं होता है। और ख़ास करके स्टूडियो अपार्टमेंट्स में अकेले रहना मैं प्रीफर करता हूँ।
और खाना आप खुद बनाते हैं यहाँ पे?
जी, कुकिंग भी मैं खुद ही करता हूँ और लगभग पिछले चार पाँच सालों से कुकिंग सीख गया हूँ और अच्छा बना लेता हूँ।
तो जो स्टूडेंट्स यहाँ पे आना चाहेंगे, खासकर एकोमोडेशन का अब चैलेंज है बुडापेस्ट में, तो आप उनसे क्या कहना चाहेंगे?
जी, मैं यही कहना चाहूँगा कि आप ये मत सोचें कि आपको बुडापेस्ट में आते ही एकोमोडेशन मिल जाएगा। आप उसको एडवांस में दो तीन महीने पहले से बुक करके आएँ और आप जब भी एकोमोडेशन देखें उसमें देखें कि आपकी सारी सुविधाएं मौजूद हों। बेसिक जो है ना यूटिलिटीज़ तो होनी ही चाहिए।
तो दीपम, आपने हमसे बात की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। And thank you for watching this video. मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप बुडापेस्ट आने वाले हैं और आपको एकोमोडेशन में कोई असिस्टेंस चाहिए तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं WhatsApp के थ्रू। आप स्क्रीन पे हमारा नंबर देख रहे हैं। आज के वीडियो में इतना ही। जाते हुए मैं आपसे फिर दोबारा से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.